हेलो नमस्ते दोस्तों, होप आप सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको पाँच ऐसे etf बताऊँगा जो long term investment point of view से बहुत अच्छे हैं। उस etf का मैं आपको पिछले दस सालों का बैक टेस्टिंग भी कराऊँगा, मतलब बैक टेस्ट की पिछले दस सालों में, पाँच सालों में और पिछले एक साल में उन etf ने कैसा रिटर्न दिया है। etf क्या होता है, जो लोगों को अगर मालूम नहीं etf क्या होता है तो मैंने etf पे डिटेल वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वो वीडियो देख लीजिए तो आपको etf क्या है वो एक, एक टोटली आइडिया आ जाएगा। बट मैं अभी आपको एक शॉर्ट में बता देता हूँ, जो लोग नए हैं और जो लोग पुराने हैं वीडियो को देखते हैं उनको भी एक रिवीजन हो जाएगा कि etf का मतलब क्या होता है। सो etf दोस्तों अपने देश में, अपने इंडिया में etf दो हज़ार दो से स्टार्ट हुए थे। etf मतलब एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। etf क्या होता है, जैसे हम शेयर मार्केट में काम करते हैं तो शेयर्स में मतलब कंपनी में हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं। सो जैसे रिलायंस है, टाटा है, महिंद्रा है, एयरटेल है, ये ग्रुप, ये नंबर ऑफ कंपनीज है। लेकिन जब मैं बोलता हूँ कि मैं etf में इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ तो मैं ग्रुप ऑफ कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, मतलब मेरा पैसा एक कंपनी में नहीं जाएगा, मेरा कम, मेरा जो पैसा है वो नंबर ऑफ कंपनी में जाएगा अकॉर्डिंग टू देयर वेटेज। जैसे मान लो एक etf है जो सबसे पहले अपने इंडिया में स्टार्ट हुआ था, सबसे पहला etf है अपने इंडिया का NIFTYBEES। NIFTYBEES का, NIFTYBEES etf जो है वो निफ्टी फिफ्टी की पचास कंपनियों को ट्रैक करता है। मतलब अगर मैं बोलूं कि मैंने NIFTYBEES etf में पैसा डाला है, अगर मैं बोलूं कि मैंने NIFTYBEES etf में पैसा डाला है तो मेरा पैसा पूरी निफ्टी फिफ्टी में जितनी पचास कंपनियाँ हैं वो सब पचास कंपनियों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा according to their weightage in Nifty fifty. According to their weightage in Nifty fifty मतलब जो निफ्टी फिफ्टी में पचास कंपनियाँ हैं उस कंपनियों का निफ्टी फिफ्टी में जो वेटेज होगा उस वेटेज के हिसाब से जो मेरी अमाउंट है उस कंपनी में डिस्ट्रीब्यूट होगी, बराबर। सो etf का जो इन्वेस्टमेंट है वो रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है, हम ऐसा बोल सकते हैं। etf में कभी लॉस नहीं होता। अब मार्केट में हम ऐसा बोलना थोड़ा सा आम, मतलब ठीक नहीं रहेगा कि कभी लॉस नहीं होता, लेकिन etf में आज तक कभी लॉस नहीं हुआ है। सो एक मार्केट की लैंग्वेज के हिसाब से तो हमें बोलना ही पड़ेगा कि थोड़ा रिस्क लेके चलना है, बट etf में कभी लॉस नहीं होता क्योंकि etf में जो रिस्क है ना वो डाइवर्सिफाई होती है। मान लो किसी कंपनी ने अगर किसी साल रिटर्न नहीं दिया है तो दूसरी कोई कंपनी या फिर दूसरा कोई सेक्टर हमें रिटर्न बना के देता है, लेकिन etf से हमें पक्का रिटर्न आता है। सो etf का जो रिटर्न है वो मैं आपको बैक टेस्ट के बताऊँगा इस etf में, इस क्लास में, इस वीडियो में आपको पूरा बताऊँगा। और पाँच etf में आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए सजेस्ट करूँगा कि जो भी स्टॉक मार्केट में काम करता है उनके पास वो पाँच etf तो होने ही चाहिए। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, जो पाँच है, पाँच में से आप कोई भी रखो, जो पाँच में सजेस्ट करूँगा पाँच में से कोई भी रखो, मैं तो करूँगा पाँच के पाँच रखो, और पाँच में आपको कैसे आपको अमाउंट को डाइवर्सिफाई करना है और उसको एसआईपी करनी है वो पूरा आपको मैं डिटेल बताता हूँ। सो पहले सबसे पहला जो etf है जो आपको मैं बता रहा हूँ वो है इंडिया का सबसे पहला etf, मतलब NIFTYBEES ETF। सो NIFTYBEES ETF मतलब जो निफ्टी 50 को ट्रैक करता है, जैसे मैं आपको थोड़ी देर पहले बताया, मतलब मैं अगर मेरे पैसे उसमें इन्वेस्ट कर रहा हूँ NIFTYBEES ETF में तो मेरा पैसा 50 कंपनी में जा रहा है। सो NIFTYBEES ETF का जो रिटर्न है पिछले 10 सालों का, मैं आपको बताता हूँ कि NIFTYBEES ETF ने पिछले 10 सालों में कैसे रिटर्न दिए हैं और अब भी आपको आगे उसमें क्या, अ, लाइन अप आपका एक्शन होना चाहिए और या फिर स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए उसमें इन्वेस्टमेंट करने की। सो मेरी स्क्रीन पे आपको मैं लेके चलता हूँ। सो होप मेरी स्क्रीन आप सबको विजिबल होगी। ओके, सो, सो यहाँ पे मैं यहाँ पे सर्च बार में डालता हूँ NIFTYBEES ETF। ओके, तो जैसे मैं सर्च बार में डाला तो NIFTYBEES ETF का डिटेल्स यहाँ पे उसका जो प्राइस चार्ट है और उसके जो फंडामेंटल डिटेल्स है वो अपनी स्क्रीन पे आए हैं। सो सबसे पहले यहाँ पे देखिए निफ-, निप्पॉन इंडिया etf NIFTYBEES, इस फंड को कौन मैनेज करता है? निप्पॉन इंडिया, इंडिया की टॉप की कंपनी है ऑफ, अ, म्यूचुअल फंड्स की या फिर, अ, एसेट्स मैनेजमेंट करने वाली सबसे बड़ी कंपनी है। तो ये निप्पॉन इंडिया इस फंड को मैनेज करती है निफ्टी 50 बीज etf को। ओके, सो इसके हम सबसे पहले देखते हैं पिछले एक साल के रिटर्न्स कैसे हैं। सो निफ्टी 20 के एक साल के रिटर्न देखते हैं हम कैसे हैं। तो सो निफ्टी 20 ने पिछले एक साल में कितना रिटर्न दिया है? 29%। पिछले एक साल का जो रिटर्न है वो है 29%। मतलब अगर आप 1 लाख रुपए उसमें इन्वेस्ट करते लमसम अमाउंट तो वो एक लाख ट्वेंटी नाइन थाउजेंड उसका बन जाता। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जुलाई 2023 से लेके जून, ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ 26 जून को, मतलब 11 महीने या फिर 12 महीने बोल सकते हैं। तो यहाँ पे उसका चार्ट है। सो इस हिसाब से उसका प्राइस एस्केलेट हुआ है और हमें फाइनल जो रिटर्न मिला है, मिला है उसमें वो है 29% का। हम इसका 5 साल का रिटर्न चेक करते हैं, इसमें हमें 5 साल में कितना रिटर्न मिला है। 5 साल में इसने 112% का रिटर्न दिया है, जो इसका अभी तक का रिटर्न है। इसका अगर मैक्सिमम रिटर्न हम चेक करेंगे तो मैक्सिमम रिटर्न इसका आता है टू वन सिक्स, दो सौ सोलह परसेंट। और मैक्सिमम रिटर्न यहाँ पे शो हो रहा है पिछले 10 सालों का, मतलब दो हज़ार चौदह, टू थाउजेंड फोर्टीन से लेके 2024 तक। सो पिछले 10 सालों में इसने रिटर्न दिया है 216%। इसके बीच में जो भी अपडाउन आए वो सब कैच कैलकुलेट करके मेकअप करके हमें ये रिटर्न्स मिला है। सो मेरा सजेशन है कि आप इसमें आप ETF SIP start कर सकते हैं। एसआईपी के लिए आपको किसमें कितना फंड अलॉट करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। जो 5 मैं etf आपको सजेस्ट कर रहा हूँ उस 5 में आपको कितना पैसा डालना है और कब इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है और कैसे करना है वो भी इस वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा। सो पहला etf हो गया आपको जो मैंने सजेस्ट किया वो हो गया NIFTYBEES ETF। दूसरा जो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कभी भी, वो है CPSE ETF. Okay, central public enterprises, मतलब CPSE ETF में CPSE, CPSE ETF के ऊपर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। CPSE ETF, CPSE ETF में दोस्तों टोटल 11 कंपनियाँ हैं और 11 की 11 कंपनियाँ सरकारी कंपनियाँ हैं। मतलब मैं अगर ये कहूँगा कि मैं मेरा पैसा CPSE ETF में डाल रहा हूँ, CPSE ETF में, तो मेरे पैसे कहाँ पे जाएँगे? सब सरकारी कंपनियों में जाएँगे। और सबसे पावरफुल रिटर्न देने वाला फंड है ये CPSE ETF. इसने पिछले एक सालों में पैसा डबल किया है, मतलब 115% इसने रिटर्न दिया है। देखो यहाँ से जुलाई 2023 से लेके इसका जो रिटर्न है वो 115% बन रहा है। ओके, और पिछले 5 सालों का इसका रिटर्न आता है, 5 इयर्स का रिटर्न आ रहा है 225%, मतलब 5 सालों का 25% मतलब साल का, हर साल का उसका हो रहा है कम से कम 45 से 50%। ओके, और मैक्सिमम इसका रिटर्न है अभी पिछले 10 सालों का 270%, मतलब पैसा तिगुना हो गया 10 सालों में। सो ये है मेरा दूसरा रिकमेंडेशन आपके लिए CPSE ETF. इसमें सब गवर्नमेंट की कंपनियाँ इन्वॉल्व है। सो तीसरा, तीसरा etf मैं आपको सजेस्ट करता हूँ दोस्तों, वो है जूनियर बीज। जूनियर बीज मतलब क्या है? जूनियर बीज, जूनियर बीज जो etf है वो ट्रैक करता है निफ्टी की नेक्स्ट 50 कंपनियों को। निफ्टी की नेक्स्ट 50 कंपनी, नेक्स्ट 50 मतलब निफ्टी, निफ्टी 50 की 50 कंपनियाँ और निफ्टी के बाद जो दूसरी टॉप की 50 कंपनी आती है उसको बोलते हैं निफ्टी नेक्स्ट 50, और वो उसका नाम है etf का जूनियर बीज, या फिर उसको जूनियर NIFTYBEES etf भी बोलते हैं। बट उसका जो, अ, जो पेपर पे जो नाम है उसका, मतलब ऑफिशियल जो नाम है उसका, उसका जूनियर बीज नाम है। तो जूनियर बीज के भी हम रिटर्न देखते हैं। तो मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ जूनियर बीज, junior, junior, junior Nippon India ETF Nifty next 50 junior बीज। ओके, सो उसका भी करंट प्राइस है सेवन फिफ्टी नाइन रुपीज। ओके, और इसको भी निप्पॉन इंडिया ही मैनेज करता है। ओके, इसका एक साल का अगर रिटर्न देखेंगे निफ्टी नेक्स्ट 50 का, निफ्टी नेक्स्ट 50 का रिटर्न है एक साल का 66%। टॉप, कोई भी भैया 50 के नीचे, अ, 25 के नीचे रिटर्न नहीं दे रहा है, 25 के ऊपर ही है सबके रिटर्न, मिनिमम 25 के ऊपर। अगर आप एफडी करते हैं तो सात आठ टक्का मिलेगा आपको। आप खुद डायरेक्टली म्यूचुअल फंड में पैसा डालेंगे तो आपको 15-20% आपको रिटर्न्स देगा वो। लेकिन आप जब खुद इन्वेस्टमेंट करेंगे, खुद काम करेंगे, तो आपको पैसा डबल मिलेगा, ट्रिपल मिलेगा, बराबर। सो इसका एक साल का रिटर्न है sixty six percent. दो साल का अगर रिटर्न, सॉरी पांच साल का इसका रिटर्न है one sixty nine point six six percent पिछले पांच साल का रिटर्न। और मैक्सिमम इसका दस साल का रिटर्न अगर देखेंगे तो पिछले दस सालों में इसने तीन सौ परसेंट रिटर्न दिया, मतलब तीन सौ एक परसेंट। सो मेरी तरफ से तीसरा रिकमेंडेशन आपको ये etf के लिए। ओके, सो आप इसको भी आपके वॉच लिस्ट में ऐड करके रख लीजिए। इसका नाम है जूनियर बीज। मैं दोबारा बता दूं, जूनियर बीज किसको ट्रैक करता है? निफ्टी की नेक्स्ट फिफ्टी कंपनियों को, निफ्टी फिफ्टी की टॉप पचास कंपनियां और निफ्टी के बाद जो दूसरी पचास कंपनियां आती है उसको बोलते हैं निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी, और उसकी etf को बोलते हैं Nippon India Nifty next fifty junior bees, या फिर उसको जूनियर बीज भी बोला जाता है। मेरा नेक्स्ट आपको etf है, नेक्स्ट etf का रिकमेंडेशन है आ, भारत, वन मिनट मैं चेक कर रहा हूं, उसका नाम है bharat 22। नेक्स्ट etf जो है उसका नाम है bharat 22। bharat 22 मतलब आईसीआईसीआई, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का जो फंड हाउस है उस bharat 22 etf को मैनेज करता है। उसका नाम ही है bharat 22 बीस। इसमें टोटल 22 कंपनी है और 22 कंपनियां का जो कंट्रीब्यूशन है, जो डिस्ट्रीब्यूशन है, उसमें मिड कैप कंपनियां भी है, लार्ज कैप कंपनियां भी है और स्मॉल कैप कंपनियां भी उसमें इन्वॉल्व है। सो, उसका रिटर्न हम देखते हैं कि उसने पिछले साल, पिछले पांच सालों में और दस सालों में कैसा रिटर्न दिया है, उसको हम देखते हैं। मैं आपको बताता हूँ। सो, इसका मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ I C I C I B twenty two. Okay, so Bharat 22 ETF इसका नाम है, इसको bharat 22 etf भी बोलते हैं। सो, इसका पिछले एक साल का जो रिटर्न आ रहा है, पिछले एक साल का रिटर्न है इसका सेवेंटी परसेंट, पिछले एक साल का सेवेंटी परसेंट, और अभी उसकी करंट प्राइस है एक सौ दस रुपए, मतलब उस यूनिट की जो प्राइस है, वो एसेट की जो प्राइस है उसके ये यूनिट में आते हैं। ओके, इसको हम शेयर नहीं बोलते, इसको यूनिट बोलते हैं। तो एक यूनिट की प्राइस है एक सौ दस रुपए सेवेंटी थ्री पैसा। पिछले पांच साल का अगर रिटर्न इसका देखेंगे तो आ रहा है वन एटी टू परसेंट पिछले पांच साल का रिटर्न, और पिछले दस साल का इसका रिटर्न आ रहा है वन नाइनटी सिक्स परसेंट। सो बहुत ज्यादा है दोस्तों। तो ये है नेक्स्ट, ये है मेरा चार फोर्थ नंबर का रिकमेंडेशन आपके लिए bharat 22 etf। bharat 22 etf का मैं आपको एक बैक टेस्ट और करके बताता हूँ। जैसे निफ्टी का आपको मालूम है निफ्टी फिफ्टी कंपनियों का है, फिर निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी का जैसे है कि निफ्टी में नेक्स्ट पचास कंपनियां, वो हम नॉर्मली कहीं पे भी चेक कर सकते हैं। और तीसरा जो आपको बताया ना सीपीएसई का, वो भी उसके लिए डिटेल वीडियो बनाया मैंने, तो आप वो वीडियो जाके आप देख सकते हैं कि सीटी CPSE ETF क्या है। तो bharat 22 का क्या है, bharat 22 का हमें थोड़ा एक्स्ट्रा बैक टेस्ट करना है, जैसे आपको उसके ऊपर और ट्रस्ट आपका बिल्ट हो जाएगा bharat 22 etf के ऊपर। तो मैं bharat 22 etf का आपको पोर्टफोलियो बताता हूँ कि bharat 22 etf में कौन सी कंपनियां लिस्टेड है। ये मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे ये डाटा आपको फ्री में अवेलेबल है, यहाँ पे मिल जाएगा। सो bharat 22 etf है, यहाँ पे अगर देखेंगे bharat 22 etf में टोटल 22 कंपनीज है, यहाँ पे देख सकते हैं नंबर ऑफ स्टॉक्स, ओके, कितने स्टॉक्स है, 22 स्टॉक्स है। लार्ज कैप इस, इसका जो इन्वेस्टमेंट है, जो bharat 22 etf में इन्वेस्टमेंट किया है, मतलब जो इनके पास पैसा आता है वो कहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं, तो 81.84% ये लार्ज कैप में इन्वेस्ट करते हैं, मिड कैप में करते हैं 11.4% और स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करते हैं 6.63%। अदर में बिल्कुल नहीं, अदर में आता है माइक्रो कैप कंपनीज, तो इसमें इनका पैसा नहीं जाता है। सो इनका जो पोर्टफोलियो है वो डाइवर्सिफाई है और मैक्सिमम जो पैसा इनका जो जा रहा है, मैक्सिमम जो इस etf में जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है वो लार्ज कैप कंपनियों में हो रहा है। ओके, सो इस कंपनियों के नाम भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि उसमें 22 कंपनियां कौन सी है। इसमें है आईटीसी, एलएनटी, एनटीपीसी, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। ओके, सो आप नॉर्मली मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे जाकर भी आप टाइप करेंगे तो आपको ये डेटा इजीली आराम से मिल जाएगा। सो ये है मेरा फोर्थ रिकमेंडेशन। और पांचवा और आखिरी का रिकमेंडेशन है आपके लिए, वो है बैंकिंग सेक्टर का। बैंकिंग सेक्टर को हम कभी भूल नहीं सकते, कभी छोड़ नहीं सकते। स्टॉक मार्केट में सबसे बड़ा अगर किसी का कंट्रीब्यूशन है स्टॉक मार्केट में, स्टॉक मार्केट का जो भी टर्नओवर है 4 लाख करोड़ का, उसमें सबसे ज्यादा जो, अ, कंट्रीब्यूशन है वो है बैंकिंग सेक्टर का। और बैंकिंग सेक्टर का जो टॉप का etf है उसका नाम है बैंक बीज etf। बैंक बीज etf क्या करता है, जो बैंकिंग सेक्टर की जो टॉप की कंपनी है उसको ट्रैक करता है। सो नेक्स्ट रिकमेंडेशन है और पांचवा, उसको हम बोलेंगे बैंक बीज etf। सो बैंक बीज etf का हम डिटेल देखते हैं कि बैंक बीज etf ने बैंक बीज etf का रिटर्न कैसा है पिछले साल का, 5 साल का और पिछले 10 सालों का। सो बैंक बीज etf में हम देखते हैं पिछले एक साल का जो रिटर्न है वो है 21% का। पिछले एक सालों में बैंकिंग सेक्टर थोड़ा स्लो वर्क हुआ है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इसमें कुछ प्रॉब्लम है। बैंकिंग सेक्टर, बैंक सिस्टम कभी भी दुनिया से बंद नहीं होगा, ओके, क्योंकि जो चल रहा है सब बैंकिंग के ऊपर ही चल रहा है। तो स्लो प्रोग्रेस है लेकिन पक्का प्रोग्रेस है। सो पिछले एक साल का रिटर्न है इसका 21.86%, 5 साल का रिटर्न है इसका 70%, ओके, पिछले 5 सालों का रिटर्न 70% है, वो भी अच्छा ही है। और 10 सालों का अगर इसका रिटर्न देखेंगे तो वो है 185%। सो ये भी अच्छा ही है, पिछले 10 सालों में इसने जो रिटर्न दिया है वो है 185%। सो जितने भी मैंने आपको etf बताए, एक भी etf ऐसा नहीं है कि जिसने हमें म्यूचुअल फंड से कम रिटर्न दिया है। दोस्तों हम स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट क्यों करते हैं कि हमें एफडी और म्यूचुअल फंड से ज्यादा रिटर्न चाहिए। हमें बीट करना होता है म्यूचुअल फंड को और एफडी को। एफडी को बीट करने के लिए म्यूचुअल फंड है और म्यूचुअल फंड को बीट करने के लिए है स्टॉक मार्केट, जिसमें हम खुद पैसा लगाते हैं और खुद काम करते हैं। तो ये ऐसे etf है, ये फिर ये ऐसी investment strategies है जो म्यूचुअल फंड को बीट कर रही है। आपकी दूसरी कोई भी इन्वेस्टमेंट हो उसको ये बीट कर रही है। और ये भी इन्वेस्टमेंट प्लान है, इसमें आपको डेली काम नहीं करना है, ये एक इन्वेस्टमेंट प्लान है। तो आपको इसको किस हिसाब से काम करना है मैं आपको एक आइडिया देता हूँ, आपको बताता हूँ। मैं एक अमाउंट का एग्जांपल लूँगा, आप आपके हिसाब से अमाउंट को मेकअप कर सकते हैं, कम ज्यादा कर सकते हैं। सपोज मेरा प्लान है कि मुझे मंथली, मंथली दस हजार रुपए इन्वेस्ट करना है, मुझे मंथली दस हजार रुपए इन्वेस्ट etf में करना है। टोटल मेरा बजट है दस हजार का, तो दस हजार में मैं पूरे दस हजार एक ही etf में नहीं डालूँगा। तो मैं दस हजार को कैसे कंट्रीब्यूट करूँगा, मेरे दस हजार का जो सिक्सटी परसेंट अमाउंट है, दस हजार का सिक्सटी परसेंट मतलब थर्टी और थर्टी, थर्टी थर्टी परसेंट जो अमाउंट है मैं डालूँगा निफ्टी फिफ्टी में और NIFTYBEES में। मतलब टोटल अगर मेरे दस हजार रुपए है, दस हजार में से मेरा जो थर्टी परसेंट अमाउंट है वो जाएगा निफ्टी बीज etf में और थर्टी परसेंट जाएगा मेरा बैंक बीज etf में। बाकी हमारे पास रहता है फोर्टी परसेंट। सो फोर्टी परसेंट में हमें जो बाकी के जो तीन etf हमारे रहते हैं, फोर्टी परसेंट में जो बाकी के हमारे तीन etf रहते हैं उसको हमें मैनेज करना है। अगर फोर्टी डिवाइडेड बाय अगर हम नॉर्मली करेंगे, तीन अगर करेंगे तो हमारा नॉर्मली कितना आएगा उसमें चौदह पंद्रह परसेंट अमाउंट आएगा। मतलब अपना जो फोर्टी परसेंट अमाउंट बच रहा है तो उसमें से एक फोर्टीन परसेंट, मतलब फोर्टीन परसेंट हमारा अमाउंट किसमें जाएगा, वो तीन etf में, वो भा-, bharat 22, CPSE और जूनियर बीज में। ऐसे हमें हमारे पैसे को मैनेज करना है। मैं आपको एक बार दोबारा लिख के देता हूँ, आपको मैं यहाँ पे समझाता हूँ। अगर मान लो मेरा निफ्टी बीज में, निफ्टी, निफ्टी बीज में जाएगा सिक्सटी परसेंट और उसमें सिक्सटी में से थर्टी परसेंट जाएगा बैंक बीज में। बैंक बीज में थर्ट-, अ, कितना जाएगा थर्टी परसेंट, मतलब थर्टी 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 निफ्टी बीज में और थर्टी बैंक बीज में। ओके, रिमेनिंग जो फोर्टी परसेंट रहता है, फोर्टी परसेंट हमारा तीन etf में जाएगा। कौन से कौन से etf में जाएगा, भारत बीज में जाएगा, जूनियर बीज में जाएगा और जूनियर बीज में से बाकी जो CPSE ETF है कुछ अमाउंट जाएगा CPSE ETF में। मैं आपको कैलकुलेट करके बताता हूँ एग्जैक्टली कि कितना पैसा हमारा एग्जैक्टली जाएगा। सो तेरह परसेंट अमाउंट जो है, थर्टीन परसेंट अमाउंट वो जाएगा तीन etf में और बाकी थर्टी थर्टी परसेंट अमाउंट जो है वो जाएगा जो टॉप के जो अपने ETFs है, जिनका जो ट्रस्टेड है, जिन जो कभी भी हमें लॉस नहीं दे सकते। बैंक बीज etf में और निफ्टी बीज etf में कभी भी हमें लॉस नहीं होगा, वो जीरो रिस्क etf है, उसमें कभी भी हमें लॉस नहीं हो सकता। सो आप इसी हिसाब से आपका एसआईपी प्लान कर सकते हैं। आपको ये होगा आपका अमाउंट एसआईपी प्लान कैसे करना है कि मंथ की एक डेट पक्का आपको करना है। कोई भी मंथ की एक डेट आप पक्का कर लीजिए, जैसे मान लो 1 तारीख है, 2 तारीख है, 3 तारीख है, 4 तारीख है, उस डेट को उस etf में आपके अकाउंट से पैसे जाने चाहिए। अब ये सब मैनुअल एक्टिविटीज है, इसमें आपका ऑटो डेबिट पैसा नहीं होगा। जैसे आप, आप म्यूचुअल फंड में ऑटो डेबिट होता है तो इसमें ऑटो डेबिट नहीं होगा। अगर ये 5 etf है तो 5 के लिए 5 अलग-अलग डेट सेट कर दीजिए आप, और पांचों में जो मैंने वेटेज बताया उस हिसाब से आप पैसा डाल सकते हैं। मैंने आपको सिर्फ वेटेज बताया, आप अमाउंट आपके हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। अगर आपका 5000 का बजट है महीने का तो पाँच हजार, पाँच हजार के हिसाब से करते हैं। अगर आप 2000 का बजट है तो 2000 के हिसाब से भी करते हैं, क्योंकि etf की प्राइस बहुत कम है। etf 500, 600, 200, 250 रुपए में मिलते हैं, तो etf की प्राइस कम है। इसको आपको long term investment point of view देखना है। इसमें आपका पैसा कंपाउंड होता है, कंपाउंड इंटरेस्ट इसमें आता है। ओके, सो आपका बजट जो भी है, मैंने वेटेज बताया, वेटेज के हिसाब से आप इसको मैनेज कीजिए। और डेट आप 5 अलग-अलग डेट बनाइए। जैसे अगर मान लो 1 तारीख को कर रहे हैं तो दूसरे में आप 5 तारीख को कीजिए, तीसरे में आप 10 तारीख को कीजिए, चौथे में आप 15 तारीख को कीजिए और पांचवें में आप 20, 22, 23 तारीख को कीजिए। ऐसे सबको एक ही डेट में सब में पैसा मत डालिए आप। ओके, सबको एक डेट में नहीं डालना है पैसा, सबको 5 अलग-अलग डेट में आपको पैसा इसमें इन्वेस्ट करना है। सो दोस्तों बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है, होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। जो भी इंफॉर्मेशन आपको मेरे तरफ से बेस्ट है मैंने आपको देने की कोशिश की है। मैं कोई प्रोफेशनल यूट्यूबर नहीं हूँ, कोई हो सकता है कुछ बोलने में आपको मेरी ब-, बातें बोलने में कुछ दिक्कत आई होगी, समझने में दिक्कत आई होगी, मेरी हिंदी भी इतनी स्ट्रांग नहीं है। सो मेरी तरफ से मैंने बेस्ट कोशिश की आपको सब इंफॉर्मेशन देने के लिए। जो भी आपको कमी लगती है आप मुझे वीडियो में कमेंट करके बताइए, जो भी डाउट है आपका क्लैरिफिकेशन चाहिए, हमारा नंबर भी इधर मैं मेंशन कर तो आप उस पर हमको व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। और, और आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो पक्का आप हमें बताइए। और आखिरी में अगर वीडियो अच्छा लगा है तो पक्का सबके लाइक कीजिए और सबके साथ शेयर कीजिए। Thank you so much, have a nice day.